नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों यहां पे मैं आप सभी के साथ बात करने वाला हूं IEX यानी इंडियन एनर्जी एक्सचेंज के स्टॉक के बारे में। ये स्टॉक बहुत ही ज़्यादा करेक्शन दिखाता हुआ दिखाया आपको और अब कहीं ना कहीं करेक्शन खत्म होने का नाम ले रही है। ऑलमोस्ट अब पिछले कुछ दिनों से स्टॉक इन्हीं लेवल्स पे ट्रेड कर रहा है। मैं एक हफ्ते की बात करूँ तो एक हफ्ते के हाइस पे ये स्टॉक, एक महीने का चार्ट खोलूं तो वन मंथ के हाइस पे ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। तीन महीने की बात करूं तो यहां दिखेगा आपको असली चेहरा स्टॉक का, जहां पे काफी बड़ी गिरावट हुई, 170 से स्टॉक गिरा, फिर कंसोलिडेट करता है 150, 115, सॉरी 160 के अराउंड 165 तक गया, फिर बड़ी गिरावट हुई स्टॉक में 142 और अभी उन्हीं लेवल्स पे कहीं ना कहीं कंसोलिडेट कर रहा है ये शेयर। क्या करना चाहिए आपको, कहाँ पे खरीदारी करें, कहाँ पे एग्जिट लें और ये स्टॉक क्या लॉन्ग टर्म में आपकी वेल्थ बनाएगा, इसके बारे में मैं आप सभी के साथ बात करने वाला हूँ। थोड़ा से वैल्यूएशन, थोड़े से फंडामेंटल्स इसके बारे में भी बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जो लोग चैनल पे पहली बार आए हो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मार्केट से रिलेटेड हर खबर आप तक पहुंचे सबसे पहले। दोस्तों IEX के बारे में बात करें तो ये स्टॉक 144.4, 144.70 के लेवल्स पे क्लोजिंग देता हुआ दिखा है। अराउंड 67 लाख शेयर्स ट्रेड हुए हैं फ्राइडे के सेवन में, आ, सेशन में और एवरेज वॉल्यूम भी अराउंड 67 लाख शेयर्स का ही है। इस शेयर के बारे में बात करें तो 13,000 करोड़ का मार्केट कैप है और इस स्टॉक में पिछले एक साल से कंटिन्यू गिरावट चल रही है। 304, 315 रुपए का 52 वीक हाई है इस स्टॉक का, जिसके सामने भी 144 रुपीस पे ट्रेड कर रहा है। मोर देन 50% की गिरावट इस स्टॉक में आपने ऑलरेडी देख ली है। पहले मैं इस स्टॉक के थोड़े से आपको फंडामेंटल्स बताना चाहूंगा। जैसा कि बताया 13,000 करोड़ का मार्केट कैप है, हाई 304 है, लो एक सौ चौंतीस रुपए का जो कि अभी लगा है। बुक वैल्यू पर शेयर 8.37 रुपीस की है, जिसके सामने स्टॉक अभी 144 पे ट्रेड करता है। तो लगभग लगभग 16-17 टाइम्स की बुक वैल्यू पे ट्रेड कर रहा है, तो मैं सस्ता तो बिल्कुल नहीं कहूंगा, लेकिन अगर प्राइस टू अर्निंग के हिसाब से देखें तो अभी ये स्टॉक आपको कंफर्ट देगा कहीं ना कहीं। डिविडेंड यील्ड 1.38% की है, रिटर्न ऑन इक्विटी 48.6% का है and return on capital employed 63.3% का है। तो स्टॉक के वैल्यूएशन अगर इतने महंगे हैं तो इसके रिटर्न ऑन इक्विटी और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय भी बहुत हाई है। तो नो डाउट ऐसे स्टॉक हमेशा महंगे ही ट्रेड करते हैं। वन की फेस वैल्यू पे स्टॉक ट्रेड करता है। कंपनी के बारे में कुछ अच्छी चीजें बताऊं तो company is almost debt free, company has delivered good profit growth of 24.2% CAGR over last 5 year. Company has good return on equity track record, 3 years का return on equity track record around 47 का है। तो ये सब अच्छी चीजें हैं। नेगेटिव के बारे में बात करें तो stock is trading at 17.3 times to its book value. तो ये मैंने आपके साथ अभी भी बताया कि बुक वैल्यू के हिसाब से बहुत महंगा स्टॉक है। मार्जिन लगभग 80% से ज़्यादा ही क्लॉक करता है। पिछले कुछ नंबर्स जो है, पिछले कुछ क्वार्टर से नंबर्स थोड़े अच्छे नहीं आ रहे हैं। हालांकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे स्टैंड अलोन में थोड़ा सा प्रॉफिट बढ़ता हुआ दिखा है, 69 करोड़ से 70 करोड़ पे आता हुआ दिखा है इस क्वार्टर, बट नंबर्स इनलाइन नहीं थे, थोड़े से नेगेटिव साइड पे थे। शेयर होल्डिंग पैटर्न भी कुछ ज़्यादा इंटरेस्टिंग नहीं है। Promoters 15 percent stake hold sorry F I I fifteen percent stake hold करते हैं, जो कि 20 परसेंट से घटकर अब 15 परसेंट रह गया है सितंबर क्वार्टर में। डीआईआई की बात करें तो 21 परसेंट से बढ़कर 22 परसेंट हुआ है। पब्लिक 61 परसेंट हो चुकी है 57 परसेंट से बढ़कर। पब्लिक में अगर मैं कुछ बड़े नाम देखने की कोशिश करूं तो यहाँ पे DPVL वेंचर्स लिखा आ रहा है, यहाँ पे 7 परसेंट है। Dalmia power limited 3.7 परसेंट है। डालमिया सीमेंट का भी स्टेक अच्छा खासा है 4 परसेंट का, तो डालमिया ग्रुप अच्छा लग रहा है इस स्टॉक में। बाकी कुछ ज़्यादा खास मुझे बड़े नाम दिख नहीं रहे, यानी कि मैक्सिमम स्टेक पब्लिक के पास है, तो ये मुझे इंटरेस्टिंग नहीं लगता है। बाकी आप जिन लेवल्स पे ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है, यहाँ पे मैं आपके साथ कुछ लेवल शेयर करना चाहूँगा सपोर्ट और रेजिस्टेंस के रूप में। स्टॉक में 146 रुपीज़ का एक रेजिस्टेंस है, जिसको निकालते ही स्टॉक 152 तक जाएगा, फिर स्टॉक में ऊपर में 160 तक के लेवल्स भी आपको देखने को मिल सकते हैं। वहीं नीचे की बात करें तो स्टॉक में आपके लिए जो सपोर्ट लेवल पहला है वो एक सौ चालीस रुपये का ही बन के आएगा। 140 के स्टॉप लॉस से बने रहे अगर आप ट्रेडर हैं तो। आप लॉन्ग टर्म निवेशक है तो मुझे लगता है आपको थोड़ा सा समय देना चाहिए इस स्टॉक को। इनफैक्ट आपको थोड़ा नहीं ज़्यादा समय देना चाहिए। अभी तो नेगेटिव ट्रेंड में फुल्ली नेगेटिव है, बहुत ही ज़्यादा, कोई अभी मैं डाउन साइड नहीं देख पाऊंगा इसमें। बट हाँ, स्टॉक 2021 के सपोर्ट लेवल्स पे आया, जो कि अराउंड 120, 130 के आसपास बहुत समय बिताया स्टॉक ने, तो यहाँ पे सपोर्ट लेना चाहिए। अगर स्टॉक को आप होल्ड करते हैं और डिप्स पे खरीदारी करते हैं थोड़ा थोड़ा करके, मान लीजिए आपको 1 लाख लगाना है तो केवल दस दस हज़ार रुपए की 10 एस I P करो आप, कोई जरूरत नहीं है एक बार में लगाने की, थोड़ा थोड़ा हर गिरावट में लगाओगे ना, 10 बार में खरीदो, हर तीन परसेंट की गिरावट पे हर एस I P कर दो, यानी कि अभी खरीदा 3% गिरा, फिर सेकंड कर दिया, फिर 3% गिरा, फिर सेकंड थर्ड कर दिया, तो इस तरीके से आप 30% तक को कवर करेंगे। मुझे लगता नहीं इतना गिरने वाला है स्टॉक, और ये आपके लिए बहुत अच्छी बाइंग वैल्यू निकाल के दे देगा, जहां पे ऊपर में आपके लिए फिर आप अगले 1 से 1.5 साल में मिनिमम आप कहीं ना कहीं टू टू फिफ्टी तक लेवल देख सकते हैं इस स्टॉक में। तो ओवरऑल लॉन्ग टर्म के हिसाब से तो ठीक लगता है मुझे, बट अभी थोड़ा नेगेटिव ट्रेंड में चल रहा है। तो ये मेरी वीडियो, होप आपको समझ और पसंद दोनों आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.